लोग सभध चुनाफ के बाद एक्जिट पोल को लेकर एक तरह से दंगल चल रहा है जिसके पक्ष में रिजल्ट है वो तो मस्त है लेकिन जिसके पक्ष में रिजल्ट नहीं आया वो तरह तरह की बाते कर रहा है बंगाल की सीएम ममता बनर जी आंधुप्रदेश के मुख्यमंत्री नाइडू ने एक्जिट पोल के अनुमानों को खारिच किया और कहा कि ये बेकार की बात है अब उसी क्रम में कॉंग्रिस महासचिफ प्रियंका गांधी ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है प्रियंका गांधी ने कॉंग्रिस कारेकरताओं को संबोधित करते हुए एक आडियो टेप जारी किया है जिसमें कहा है कि पार्टी कारेकरता स्ट्रॉंग रूम और मतगर्णा केंद्रों पर गटे रहें कारेकरताओं को जारी ओडियो संदेश में प्रियंका ने कहा कि आप लोग अफवाहों और एक्जिट पोल से हिम्मत मत हारिए ये अफवाहें आपका होसला तोड़ने के लिए फैलाई जा रही है प्रियंका ने आगे कहा कि हमें पूरी उम्मीद है कि हमारी और आपकी मेहनत का अफ़ल मिलेगा यहाँ पर एक बात बता दे कि 19 मई को आए लगभग सभी प्रमुख एक्जिट पोल में NDA को बहुमत मिलने का अनुमान लगाया गया है एक्जिट पोल के अनुमान जारी होते ही विपक्षी दलों में खलवली मच गई है विपक्ष के नेताओं ने एक स्वर में एक्जिट पोल से नाराजगी जाहिर की वही विरोधियों ने EVM और चुनाव प्रक्रिया को लेकर सवाल भी उठाए है आंध्रप्रदेश के सीम नाइडू ने ट्वीट करके कहा एक्जिट पोल्स जनता की नबस पकड़ने में नाकाम्याब रहे हैं एक्जिट पोल गलत साबित होंगे क्योंकि ये जमीनी हकीकत से बहुत दूर है आंध्रप्रदेश में टीडीपी की सरकार बनेगी और केंद्र में गैर बीजेपी सरकार बनेगी हम चुनाव आयोग से मांग करते हैं कि 50% बूथों के वीवी पैट का मिलान किया जाए गिंती की शुरुवात में विधानसभाशेत्रों के 5 बूथ के वीवी पैट मिलाए जाए लेकिन अगर कोई गड़बडी पाई जाती है तो सभी वीवी पैट की गिंती होनी चाहिए वही बंगाल में बीजेपी और टीमसी की खूनी संघर्ष को आप चुनाव में देख चुके हैं इसी बीच एग्जिट पोल पर ममता बनरजी ने भी नाइडू के सुर में सुर मिलाते हुए ट्वीट करके एग्जिट पोल को खारच कर दिया बेनरजी ने कहा कि मैं एग्जिट पोल की गप पर यकीन नहीं करती इस बकवास से हजारों इवियम से छेड़ चार या उन्हें बदलने की योजना बनाई जा रही है मैं अपील करती हूँ कि सभी विपक्षी दल एक जुट हो हम साथ मिलकर लड़ाई लड़ेंगे पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरंदर सिंग ने एग्जिट पोल्स को ये कहते हुए खारच कर दिया कि इनके सही होने पर संदे है कॉंग्रेस प्रदेश के साथ साथ राष्ट्रिय स्तर पर भी अच्छा प्रदर्शन करेगी कुल मिलाकर विपक्ष के नेताओं ने एग्जिट पोल्स को सिरे से खारच कर दिया अब देखते हैं कि 23 माई को होता क्या है